आदते ही अगर सही हो तो इससे दुनिया में कुछ भी हासिल किया जा सकता है और अगर गलत हो तो सब कुछ होता हुआ भी हाथ से निकल जाता है सो इस वीडियो में जानेंगे step by step कि एक millionaire, एक rich, एक wealthy mindset बनता कैसे है और मैं यहाँ पे कोई shortcut या fake वाली बात नहीं करूँगा कि कोई इंसान fake से by luck, by hook और crook जैसे तैसे बन गया सक्सेस की CD को छू लिया मैं वो बात नहीं करने वाला हूँ मैं बहुत जादा deep जाने वाला हूँ कि जो इंसान इस चीज़ को पाता है कैसे चीज़ को अपने साथ सम्हाल कर रखता है long term तक बहुत ही detail वीडियो होने वाला है हम लोग की step by step बात करेंगे six habits habit number one they are having unscripted life उनकी life में कोई script नहीं होता उसके पास जो चीज़े होनी चाहिए जैसे कि उसको GPS चाहिए होगा कि रास्ता कैसे होगा जाने को गारी में petrol कितना लगे है गारी उसको चाहिए होगी खाना चाहिए होगा hotels पता होनी चाहिए कहां उसको stay करना है और फिर मैं उसको बोलू कि तुम्हें यहां से वहां जाना है तो वो शायद चला जाएगा this is called a scripted life लेकिन क्या हो अगर मैं मुकुल को बोलू कि तुम्हें दली से बस बंबई जाना है वो बहुत ही For example, माल लेते हैं उसको पैसे बिलकुल नहीं है वो ट्रेन का टिकेट भी नहीं करा सकता उसको पता नहीं कहां रुकना है उसको रास्ते का नहीं पता वो स्टार्ट कहां से करे उसे कोई भी आइडिया नहीं है पर still यह इतना पता है कि उसे दिली से बंबई जाना तो है क्योंकि उसको पता है मान लो कि मुगल को अक्टर बनना है तुसे पता है कि दिली में सीख लूगा लेकिन मुंबई में top class acting classes होती है वही मुझे जाना पड़ेगा तो जो रास्ता मुगल चुनेगा this is called unscripted life कोई planning नहीं कुछ नहीं पता कैसे जाना है कहां जाना है क्या होगा बस start कर देना है this is the way successful people start in their life उनको या या तुम्हें लगता हो कि उनको पता है कि उनको करना कैसे पर वो क्या करते है पता है मैं आपको समझाता हू होता क्या है उनकी life में वो ना समाज एक rule book बनाती है common rule book बोलते है जो सब के लिए होता है कि ऐसे जिनकी जीते हैं ऐसे शादी करते हैं ऐसे बच्चे होते हैं ऐसे जॉब लेना पड़ता है ऐसे life होती है पर ये जो बागी होते हैं male या female जो भी जिसके बारे बात करो gender free बाते हो रही है सब के लिए हो रही है ये बागी क्या करता है बागी पहले rule book को उठाता है पढ़ता है देखता है अच्छा ये rule book है माल उस पर 100 rule लिखे वे हैं क्या सही है इसमें से 50 rule उठाता हूँ जो मेरे काम आएगा 50 rule को मैं अपने according बनाऊंगा इसको मैं side करता हूँ क्योंकि मेरे लिए काम नहीं आएगा और वो rule book को पढ़ते हैं समझते हैं फिर अपने according टॉप पर बैठ के rule book को change कर देते हैं मतलब एक simple भाषा में हम लोग बात करें तो वो पहले start ले लेते हैं वो ऐसा समझते हैं कि मालो चलो मुझे नहीं पता कहा जाना है समझना यह बहुत डीप बाते हैं यही difference create होता है एक top mindset में एक mediocre mindset के अदर में बहुत minute gap आता है छोड़े से level पर जो कलो के exponential game बन जाता है जो इंसान देख रहा है कि मुझे नहीं पता में क्या करूँ ना पैसे है ना passion पता है कहां जाऊँ बस इतना पता है कि start करके कुछ बड़ा करना है वो यह बोलने की ताकत रखता है कि ठीक है मुझे 1000 steps सक पहुँचना है मुझे नहीं पता में कैसे start करूँ पर मुझे इतना पता है कि मुझे भी पहला कदम दिख रहा है और वो पहला कदम ले लेते है फिर पता नहीं कौन सी शक्ती कौन सा universe का law मुझे इतना नहीं समझ वा था पर मैंने भी जो experience किया है मैं अपनी कहानी share करूँगा कभी क्या बीचता है कि एक दिन torture की तरह जो तुमारे पास कोई resources नहीं होता बस तुमारे पास जो होता है वो होती है जीवन शक्ती कि मैं कर सकता हूँ तुम बोलते हो ठीक है मुझे पहला step दिख रहा है यह important है मुझे नहीं पता हाजारवाद step कैसा होगा मुझे नहीं जानना है बस I have to take the start और यहां से game बदलना शुरू हो जाता है इस पर मैं तुमें एक hitchhiker की कहानी सुनाता हो hitchhiker क्या होता है पता है जो लोग lift मांगते है तो तुमने अगर lift मांगा होगा या मांगने के कोशिश की होगी या तुमने कभी lift मिला होगा तो तुमने एक चीज़ notice किया होगा कि जो तुमने lift देता है तुम उसको बोलते हो कि भईया मुझे यहां छोड़ दो तो फिर होता क्या है वो बोलता है कि मैं आपको exactly तो नहीं बोल पाऊँगा कि मैं आपको वहाँ छोड़ूँगा कि नहीं छोड़ूँगा पर हाँ एक चीज़ मां बता देता हूँ कि मैं आपको छोड़ दूँगा बस तो आप उसके भरोसे बस बैट जाते हो आप exact destination पर नहीं पहुंसते हो और यहीं होता है जब आप backseat पर होते हो लेकिन क्या हो जो आपने गाली का steering आपके हाथ में हो आपको अगर exactly as मालो डेली की किसी address पर जाना तो exactly आप वहीं लेकर जाओगे और यहीं होता है गेम आप start कर दो यह millionaires जो होते हैं जो top mindset के people होते हैं top one person club में होते हैं वो start करते हैं वो यह जानते हैं कि start करना जो रही है यह अगर हो गया तो game automatic बदल जाएगा इस पर मैं एक personal चीज़ आपको reveal करता हूँ एक company का ad है Mountain Dew उसमें पता है समय लोग बोलते हैं कि डर सबको लगता है गला सबका सुकता है यह बात 100% सही है मुझे आज भी उतना ही डर लगता है मानो ना मानो हर वक्त हर performance से पहले हर real shoot से पहले लेकिन मैं जानता हूँ start करना is important बस start कर दो ना हो जाएगा flow state में आ डर हर किसी को लगता है आप किसी की आज देख कर लाइफ को बोल देते होगे यारी कितना smoothly काम करता है यह कितना smoothly पैसा बना रहा है growth ले रहा है following ले रहा है ऐसा नहीं है डर सबको लगता है गला सबका सुकता है तो अगर आपकी life आपको नहीं पता क्यासे start करना आपकी life unscript होने वाली है अगर आप कुछ अलग रास्ता अपने लिए बनाओगे तो एक चीज़ और आप कर सकते हो कि अपने लाइफ में फियर बेस मोटिवेशन अड़ करो मोटिवेशन दो तरीके का होता है ठीक है पहला होता है फ्लेशर बेसिट कि मुझे मालो कि मैं भी मालो पाँचन लाख रूपे महिएनले का कमा रहा हूँ तो प्लेशर और कि 17 लाख से मैं कैसे पंदर लखे पहुंचू तो यह मोटीवेशन होगा अच्छा करूँगा मैं लेकिन ये उतना डरावना नहीं होगा कि करना ही है जो कि फियर बेस होगा क्या हो मैं आपको बोल हूँ कि आपकी मम्मी हॉस्पीटल में भरती है अगर आप एक घंडे ब्लड लेकर नहीं आए तो में भी शी विल डाई आप अपनी पूरी जीवन शक्ती जान कहीं से भी कुछ अरेंज हो जाए इस इस कॉल फिर बिस मोटिवेशन और मैं अपने आपको इसी तरह मनाता हूं आपको लगता हो कि आज ते कैसे रिचाज रखते हैं आपको मैं अपने अपको हर दिन याद दिलाता हूं आपको भी रिल में आके बोलता हूं वक्त कम है वक इस वीडियो के बाद एक काम करो रिल पे जाना और इसी को चेक आउट करना दुनिया में हो क्या रहा है पैदा रिल खोलो कि आपको मिलेगा कोई अपनी बॉडी बहुत अच्छा फ्लॉंट कर रहा है दूसरे में देखो कि कोई मॉडल बहुत अच्छा अपने यूनों को कोई अपने पैसे दिखा रहा है कोई महंगी कार ले रहा है कोई अभी वैलेंटाइन वीक भी चल रहा है तो अपने यूनों बावुश होना की विक्चर लगा रहा है तो आप बोलो कि मेरी लाइफ ही ऐसी क्यों है सब लाइफ में अच्छा कर रहे है पर क्या आप इस कावल करके व्लॉक करके अच्छा बना रहा है पर इस सब भीर को साइकर के बोलो की ठीक है जो हो रहा है दुनिया कर रहे ने है यसे बोलो गे तुम बहुत motivated रहता है जोगे गलत नहीं है पर बोलोगे सर मैं ये भी कर लेता हूँ अरे सर मैं ये भी कर लूँगा रे वो भी हो जाएगा ये भी हो जाएगा नहीं इस तरह तुम वो चीज नहीं कर पाओगे जो तुम exactly करना चाह रहे हो मालो तुमको एक बंजर जमीन है जहां कि जिसके नीचे बहुत सारा पानी है और तुमें पानी निकालना था तुम क्या करोगे खुद बताओ क्या तुम दस जगा गड़ा खुदा ही करोगे इसी तरह अपने तुम्हें काम को देखना है तुम्हें मैं बता रहा हूँ अपने experience से बहुत distraction आएंगे कभी AI technology आ रहा है, कभी कुछ आ रहा है, कभी कुछ तुम्हें रोकना है अपने आपको तुम्हें अपनी किसी एक चीज़ को mastery हासिल करनी है, कोई ऐसा skill बन जाओ, मतलब मालो जैसे मेरा है content creation, तो मैं content creation में बहुत deep level की पढ़ाई करके बहुत समझ आता है YouTube कैसे काम करता है, मुझे वास्टाइम कैसे लेना है लोगों को अच्छे चेव content कैसे देना है, content लिखते कैसे हैं, इस पर मास्टरी, अब इसके लावा मैं और इससे related कुछ और चीज़े सीखूँगा, मैं बस YouTube ही नहीं सीखूँगा, मैं सीखूँगा कि कोर्स बना के कैसे पैसे कमा सकते हैं, मैं सीखूँगा कि podcast पे podcast अरेंज करके कैसे पैसे बना सकते हैं, और क्या के multiple ways होंगे, लेकिन मैं जो central theme होगा, वह यह होगा कि मुझे अपने communications impact create करना है, इस तरह तुम्हें सोचना पड़ेगा, इसका मतलब तुम्हें यह ली करना कि बस मालो तुम्हें digital marketing आती है, तुम बस कैसे करते हैं, मैं सीखूंगा कि further funnel कैसे बनाते हैं, copywriting कैसे करते हैं, सब चीजों में experts की according बनता चला जाओंगा, इस तरह तुम्हें clarity के साथ काम करना पड़ेगा, जैसे millionaire सोचते हैं, जैसे millionaire करते हैं, जैसे अगर तुम मेरे बार हैं, पूछो, तो managing की है, MBA किया है, you know, job किया है, economics बढ़ाया है, क्या लिस्टनिक्स कर लेता हूँ, dad plan बना देता हूँ, deep level की writing कर लेता हूँ, copywriting कर लेता हूँ, पर क्या मैं सब कुछ कर रहा हूँ, नहीं, वो में टी-part का वो लंबा वाला क्या है, क्या है, communication, मुझे पता है कि जब मैं जिस चीज़ में बढ़िया हूँ, मेरे communication के तुरू, learning के तुरू, जो मैंने सीखा है, 5-10 सार में अपने उपर काम करके deep level पर उससे मैं करनी पड़ेगी, क्योंकि तुम्हें अच्छा लगे है कि हाँ, मैं यह करके पैसे बना लेता हूँ, यह करके पैसा बनी जाता है, क्या सूरत है, सब कर लेते हैं, नहीं, कभी पढ़ना exponential rule की से कहते हैं, एक समय के बाद तुम्हें, जो किसी काम में तुम अच्छा करने लगते हैं, तो शुरू में तुम्हें linear result दिखते हैं, लेकि तुम उसमें लगे होते हो, तो result ऐसे ऐसे से होके exponential बन जाता है, इस तरह result वो मारता है, जैसे मालो कि हमारा YouTube का जो growth हुआ, क्य समझ रहे हो, जैसे कि एक और example मेरा तुम समझ सकते हो, उसको समझाने से पहले में तुम्हें एक concept सम्झा देता हो, trade-off, economics में एक concept होता है, trade-off, trade-off का मतब सिंपल होता है कि तुम कुछ काम जो करोगे मानले तुम अगर X करोगे तुम्हारा Y, Z छूटेगा, तुम यह नहीं क्योंकि मुझे जल्दी-जल्दी पैसे चाहिए, तो चीजे खराब होगी मेरे लिए, क्योंकि लंबा करने बहुत वक्त लगता है, तो मैंने सुचा कि यह मेरा रास्ता नहीं हो सकता, मुझे इस चीज़ को trade-off करना पड़ेगा, मुझे सोचना है कि मैं एक influence create करना चाहता ह जो भी मेरे वीडियोस देखे, जो भी मेरा content देखे, जो भी मेरा course देखे, वो बोले कि क्या experience था, मैं इसकी बातों से resonate करता हूँ, अधित्य चेंज माय लाइफ, तो मैं एक influence पर निकला हूँ, तो influence के रास्ते में मुझे trade-off क्या करना पड़ा, कि मुझे शायद बहुत प बैठते हैं, बहुत deep level के thinking में चाले जाते हैं, उनका subconscious mind बहुत smart है, and he needs a more personal time, तो उन्हें पर शादी का trade-off कर दिया, जाने दिया, महात्मा गांदी इतने बड़े bachelor degree, ब्रिटेन से, बैस्टर बोलते हैं वहाँ पे, सब छोड़के धूती कुरता में आ गये, जिन्दगी सा छूटेगा, छूटेगा, हमें लगता है कि हम बहुत ज्यादा smart हैं, सब कुछ करके निकल जाएंगे, बच जाएंगे, सब कुछ हो जाएगा ना, नहीं, इस क्लाइटिक साथ काम करो, जाने दो, ये बोलनी की ताकत रखो, अगर relationship पे भी आते हो किसी, you know couple किसी के साथ, sorry, तो proudly बोलो, कि मैं वो इंसान हूँ, बढ़े लड़कियां दुनिया में कितनी सुन्दर हो, मुझे फरक नहीं पड़ता, मैं इस से प्यार करता हूँ, मैं इस से प्यार करती हूँ, he is the one, she is the one, this is the power, you have to say, this is the power, दुनिया तो फसी है multiple कामें, रहने दो, average बनके, loser बनके, त तुम किसी एक चीज़ की महारत, तुम और वो काम एक हो जाए, रोनाल्डो मतलब फुटबॉल, क्रिकेट मतलब विराट, अधित्या मतलब कमुनिकेशन, इस तरह अपने आपको बनाओ, किसी एक चीज़ का पक्का मत, यह नो गेम चेंजर कि तुम्हें लोग उस तरीके से पॉर्ण पर बैठी है, यह देख, शॉटकाट पैसा कमाने का, यह तो देख, लग्जरी लाइफ शनल ने बॉटी इतनी शॉटकाट से बन जाएगी, मत फसो दोस्त, मत फसो, करो काम, डीप लेवल का काम करो, ऐसा इनरेपलेसिबल बन जाओ, इसे लिंच्पिन बन जाओ, यू आर तैट अमेजिंग लेवल अपॉसन की, लोग तुमसे मिलने को, यू नो बात करने को तरज जाए, ऐसे अपने परसनाइटी डेवलप करो, और इसके लिए तुम्हारा सबसे अच्छा हेल्प होगा, रिटरन तु यूर सॉलिटूड, एक बहुत ही प्यारी बुक है 10 स्पोग जारत उस्तरा भाई फरेडिक नीचा, उन्हांने कहा कि ये दुनिया तुम्हे फसा रही है, ये दुनिया तुम्हे अपने पास बुला रही है, जाओ, रिटरन तु यूर सॉलिटूड, अपने सॉलिटूड में जाओ, वहीं तुम्हारा रियल गरोथ है, अपने ब्रेस स्ट्रॉंग हो गया है तुम्हाला एथिक्स स्ट्रॉंग है तुम किसो ठगोगे नहीं टाइम विस्ट नहीं करोगे किसी का तुम समझोगे लोग भी में लिए कितने इंपॉर्टेंट है बनो ना किसी कंपनी के CEO जॉब में अपग्रेड लो कौन रोक रहा है इस तरह काम करके थार्ड लर्निंग मोटिवेशन एंड डिसिप्ली मोटिवेशन का मतलब क्या होता है कभी सोचा है मोटिवेशन दो वर्ट से मिलके बना है मोटिव प्लस एक्शन मतलब किसी भी चीज को करने का मोटिव क्यों करना है मोटिव और इसके लिए जो एक्शन लिया जा खुछ सोचके देखो मालनो मैं कुछ लिखना चाहता हूं तो मैं एक एक कप काफी बनाता हूं अपने कान म welfare क लगाता हूं एक घंटे के लिए timer set करता हूं लिखता हूं ति मेरा काफी की abeth कि लिखता चला जसे지 is important, एक रूरी में तुम्हें शेर करता हूँ, एक रूरी क्या होता है, सुसाइटी गए अंदर क्या होता है मैं बताता हूँ, सुसाइटी गए अंदर जब कुछी चीज common बन जाती है तो इसको लोग गंदा कर देते हैं जैसे कि मानलो motivation, motivation word गलत नहीं है लेकिन लोगों ने इतना motivation वाले फाल्तु बात कर रखा है deeper level की बात नहीं करते हैं superficial level पर ज़्यादा बाते करते हैं कि ये term गंदा हो चुका है, मैला हो चुका है similarly with the reading, सबको पता है reading में कितना ज़्यादा power है दुनिया के billionaires, millionaires हर दिन read करते हैं, लेकिन आज हर दूसरा बंदा चिला के बोला, read करो read करो, तो ये चीज़ common बन गया है reading की कोई depth को नहीं समझ रहा है तो इसी तरह motivation को लोग ने कर दिया, लेकिन motivation बहुत helpful है, मैं तुम्हें link कर भाता हूँ अपनी कहाणी पर मेरा पता है, action लेने का start क्या है, push क्या है initial कि morning उठूँगा, you know, एक बढ़िया coffee बनाऊँगा because I am not a damn coffee lover, बहुत जादा lover तो नहीं बठा, मैं 2-3 time around 1.5 milligram का caffeine consume करता हूँ, जो की बहुत ही moderate amount का coffee है, बट जादा मत करना, जैसे मैं बहुत moderate रखता हूँ, एक सब दो बार यसी तुम भी रखना, तो मैं morning में अपना मैंने motivation बना रखा कि उठूँगा, तो बढ़िया coffee मिलेगा, बाहर जाके थोरा सा, अभी तो ठंड है, लेकिन बाहर निकल के मैं बैठता हूँ, थोले पांच triggers होते हैं, कि इसके through मैं start करना चाहता हूँ, यह मेरे पास होगा, तो मैं start कर लूँगा, इस तरह तो अपने चोटी-चोटी cues को ढूँड़ो, जो तुम्हे push करे start करने के लिए, जैसे कि तुम बोल सकते हो कि मैं जब अपने room को lock करके शांती से बैठती हूँ, तो मुझे अच्छा लगता है, फिर मैं start करती हूँ, या फिर मैं कोई video देख लेती हूँ, तो मुझे अच्छा लगता है, फिर मैं start कर देती हूँ, इस तरह अपने आपको की चीज़ से link करो, फिर start करना शुरू करो, और अब समझो कि motivation से भी सबसी ज्यादा important है discipline, discipline का मतलब क्या होता है, हिंदी वर्ड जानते हो क्या होता है, अनू, शाशन, अनू मतलब क्या होता है, self, शाशन मतलब rule, वो इंसान जो खुद पर rule करे, और क्या हर कोई राजा बन सकता है, इसी लिए discipline इतना tough है, खुद पर राज करना, मतलब क्या हो गया, दो दिनी तो बरबाद हो गया, लेकि तुम अपने मन के मालिक हो, तुम अनुशाशित हो, तुम खुद पर राज करते हो, अगर तुमने commitment दिया है कि आश्चा में मैं इतने बज़े जिम में रहूंगा, कोई दुनिया के ताकत तुमें रोक नहीं पा रही है, तो तुमें motivated रहना है, साथ में discipline को अपना दोस्त बनाओ, discipline को एक छोड़े से analogy समझो, discipline क्या होता है बताता हूं, एक flame को समझो, एक flame जो आख का सुछ जलता है, motivation क्या होगा ना, कि तुमें बहुत साथ जलेगा शूरू में, एक होता है न, बड़ा सा flame जला बंद हो गया, वो regular नहीं रहेगा, लेकिन discipline होता है थोड़ा थोड़ा देली जलना, थोड़ा थोड़ा देली जलना, लगे रहना, और discipline का सबस्यादा बाधा जो बनता है वो होता है तुमारे emotions, आज न, दस दिन से बहुत काम कर रहा हूं, आज सो रिस बनता है, अब तो यह लंबा ट्रि में काम करता ही, उसके बाद में chill out करता हूं, इस तरह अगर तुम मनुशाशित रह सकते हो, तो तुम बताओ कि दो-तीन साल में तुम अपने सारे competition को beat कर पाऊगे नहीं, मुझे पता है, मुझे अपने competition दर लगता ही नहीं, क्योंकि मेरे dictionary में competition word ही नहीं, पता ही लोग इस शक्ति मुझ़े रोग सकता है, कोई नहीं, हाँ, मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि मेरे से दिगज लोग नहीं है, बहुत दिगज लोग है, लेकिन मैं अपने आपको अपना competition देखता हूं, मैं मानता हूँ कि मैं अपनी मैं best हूँ, मैं हर दिन अपने आपको सीखा रहा हूँ हर दिन मैं सर्फ डिसिप्रिन बन रहा हूँ और मुझे पता है कि युनिवर्स का लॉफ फेल नहीं होता इफ आइप पुट सो मच एनरजी इन दाट, I will definitely get reward out of that simple अब जिस भी मिलिनेर से, जिस भी influential person तुम इंस्पायर होते हो जाओ उनको चेक आउट कर तुम पाओ कि दुनिया में जो कुछ भी हो रहा है और मैं बात कर रहा हूँ रियली में जो effective लोग है, वो time pass वाले लोग नहीं, जिसे तुम वाकिम influence होते हो तुम देखो कि दुनिया में कहीं भी शादी हो रहा है, कहीं भी लोग travel कर रहे हैं क्योंकि discipline में सबसे बड़ी बाधा पता है क्या बनता है मैं बताओ, ये boring है खुद सोचो ना, तुम motivate होके start तुमने कर दिया पर किसी चीज़ को तुम लगातार मालो एक महीना करते हो फिर तुम लगे यार कुछ kick नहीं मिलना है kick नहीं मिलना है और आज का youth जिसको social media पर हर 2 second पर एक नया entertainment चाहिए एक नया, कुछ भी ऐसा जिसको hook करके रखे बहुत मुश्किल है पर फिर भी तुम अगर इसमें अपने आपको मना सकते हो कि ठीक है, होने तो जो होता है, मैं कर लूँगा तुम लगे हो discipline की तरह तो कोई तुम्हें रोक नहीं सकता है मैं सारी बाते अपनी experience से बात कर रहा हूँ और उन लोगों के experience शेयर कर रहा हूँ जिन्होंने तबाही और इस फिल में मचाया है और अब मैं तुम्हें समझा लोग कि तुम कैसे step ले सकते हो जिसे की मान लोग की कोई लड़का है कोई जिम जा रहा है एक महिने के लिए गया उसको excitement शुरू में कि मैं body weight कम करूँगा पर वो एक महिने जाके देखा कि वही shoulder मारना वही bicep lift करना वही rope करना वही running करना बोरिंग है यार thrill नहीं मिल रहा वो छोड़ देगा क्योंकि वो बस motivated था उसके अंदर आग थी जो गलत नहीं था पर वो daily burn नहीं हो रहा था उसका discipline high नहीं था वो जानता नहीं था कि ये चीज बोरिंग है daily करना है या daily करना पड़ेगा कोई shortcut है ही नहीं क्यों ना मैं इसे प्यारी कर बैठूँ क्योंकि मैं तुम्हें एक बहुत ही brutal सच्चाई बताता हूँ बहुत ही गंदी सच्चाई जो मुझे भी नहीं पता था जब तुम अपनी life में आगे बढ़ना शुरू करोगे ना पता है ये success, fame ये किसी की सगी नहीं है ये बहुत ही बहुत ही बहुत ही बेवफा दिल रुबा है किसी की सगी नहीं है जहां तुम धीले पड़े तुमारी बाहों से कफ फिसल कर निकल जाएगी और किसी के और के बाहों में होगी यह किसी की सगी नहीं हर दिन तुम्हें लगे रहना पड़ेगा हर दिन day in day out थोड़ा थोड़ा करो यह नहीं बोला अपने अपको दिन बर burn out कर लो लेकिन 3-4 गंटे, 5 गंटे डेली तुम्हें अपने skill पे, अपने art पे, अपने काम पे deep level का काम करते रहना पड़ेगा Habit No.4 Synergizing with people Which means thinking win-win सब के बारे में सोचना एक average इंसान से मिलोके तो पता है उसकी life कैसी होती है मेरी salary, मेरी life, मेरा सब कुछ मै, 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 मै पूरे दिन बस वो मै, मै, मै अपने में ही फसा होता है उसको नहीं पता दुनिया में कौन जीत रहा है, क्या हो रहा है, मुझे नहीं फर्क पड़ता बस मेरा काम निकलना चाहिए He is or she is a very selfish person और इस तरह उसकी growth भी बहुत ही limit होती है लेकिन इसके विपरीद जो लोग influential person होते हैं जो लोग में लाइफ हैं मचा रहे होते हैं they are और they think win-win वो सबकी जीत के बारे में सोचते हैं वो ये सोचते हैं कि मैं तो जीतू साथ में सब जीते हैं इसका मतलब तुम अपना हाथ दो सब लोग अपना हाथ दो मिलकर आगे बढ़ते हैं इस game को बड़ा करते हैं मैं भी जीतूँगा और साथ में मैं तुम्हें भी जीता हूँगा और पता है ये think win-win वाला mindset तुम एंदर कब आएगा जब तुम इस छोटी सोच से निकलोगे और इस चीज़ को visualize कर पाऊगे मैं समझा रहा हूँ उसको समझना कि तुम ये समझ गये ना कि तुम्हारी जीत सिर्फ तुम्हारी जीत नहीं है तुम्हारे जीतने से तुम्हारे आस पास का समाज जीतता है पुरी family जीतती है ये society, ये महला, ये देश, ये world जीतता है तब तुम्हें एक बड़े picture से पने आपको जोड़ पाऊगे जैसे कि माल लो, अगर मैं content बनाता हूँ तो मैं सिर्फ अगर बोलूँ मुझे पैसे बनाना है पैसे बनाना है, पैसे बनाना है shortcut मारके, चोरी चमारी, इधर दर करके मैं कुछ ना कुछ पैसे बना लूँगा पर अगर मैं इसको इस तरीक से देखता हूँ कि अगर मेरी video, मेरी family देखे ये society देखे, या देश पे एक बड़ा level का impact आचा है ये दुनिया एक बहतर जगा बनने लगे तो कितना बड़ा change आएगा और फिर इसके साथ पैसा, fame, name ये तो by product ये तो मिलना ही है, ये कहां जा रहा है इस picture से अगर मैं अपने आपको जोड़ता हूँ तो क्या मुझे सब पुछ नहीं मिलेगा क्या लोग मेरा साथ नहीं देंगा आगे बढ़ने में क्या आप लोग मेरा साथ नहीं दे रहे हो कितना साथ देते हो, comment section जाके सब लोग पढ़ लो ये होता है, इस तरह चलना पड़ता है मैं भी जीतूँगा, अपने साथ में आपको भी जीता हूँगा सब लोग मिल के इस गेम को बढ़ा करते है इस तरह तुम्हें अपने काम में बड़ी चीजों से लिंक करना है खुद को ये मत देखो कि सिर्फ मैं पैसे कमा लूँगा, सेल ली आगई ने पजाजार कमा लिया, ने एक लाग कमा लिया अब जिन्दगी सेटर जाता हूँ, खापी के सो जाता हूँ मत जीओ एक जानवर की तरह, मत जीओ एक कीरे मकॉड़ी की तरह कीरे मकॉड़ा कर क्या रहा है, खा रहा है, पी रहा है, रिप्रोड्यूस कर रहा है, सो रहा है, मर रहा है यही तो जिन्दगी है उनकी यही करने आये हो सूचो सूचो सब के बारे में सब को साथ लेके चलो ठिंक विन-विन इस पर एक और एक्जामपल है Elon Musk का, वो क्या कर रहे है उन्होंने इतना पैसा बना लिया है कि वो आराम से जिन्दगी बिता सकते उनकी साथ पुष्टे बैट कर खाएंगी बट ही इस टे और नाइट पुटिंग एफ़र्ट विद सेम एनरजी और इवन मोर एनरजी उनको पता है कि वक्त बीत रहा है वक्त कम है, बहुत कुछ बनाना है और वो जीत रहे हैं, तो पुरा उनका कंट्री जीत रहे हैं उनकी सुसाइटी जीत रहे हैं यह दुनिया बहतर जगा बनते चली जा रही है माल लो कि उनका कुछ एक्सप्रेमेंट सक्सेशुल हो गया आम लोग मार्स पे जाने की तयारी कर सकते हैं उसके बारे में तोड़ा जादा सोच सकते है तो कितना बड़ा शिफ्ट होगा युमानिटी पर कभी सोचा है तुमने इस तरह तुमारे जीत से सब की जीत होती है इस तरह अपने पिचर को बढ़ा करो चीप के तरह मत सोचो कि दो पैसे कमा के ठग लूँगा ना भाई को यह नहीं होगा तो पिसको ठग के पैसे कमा लूँगा इससे कर ले भाई क्या तुमेना बिगाड लेगा किसी का बिगाड लेगा दिंदगी तो बढ़ेगी यह आगे वो इंसान अपने पैड पर आगे बढ़ी जाएगा लेकि तुने अपना लॉस कर लिया तुने अपनी गुडविल खो दी तुने अपना सब कुछ खो दिया यह आपको नहीं करना है और इस पर एक मेरा परसनल एग्जामपल है मेरे एक एडिटर है शुभांकर मतलब साथ में वो मेरी बहुत अच्छे से दिखाता है मुझे किसा देखो न मैंने यह एडिट किया ऐसा किया आपको कैसा लग रहा है पता है कि बंदा पुरा जान डाला है तो मैं भी उसको बोल रखा हूं कि मैं जीतू का न शुभांकर तो तू भी जीतेगा तुम टेंशन इस तरह मैं साथ बर रहा हूं को लेकि इवन गुट टू ग्रेट एक बुक है आप पड़ोगे उसमें बहुत अच्छे सा अथर ने बताया है कि बड़ी कंपनी का गेम चेंजिंग पॉइंट यही होता है कि वो ना अपनी टीम को अपनी फैमिली मानते हैं घर का सदस्या सा अब्राहम लिंकर और उन्होंने गलत काम भी बहुत सारी किये हैं पर उनकी एक लर्णिंग बहुत दीप जो तुम रिलेट कर पाऊगे उन्होंने कहा है कि इस अपने थार को इतना तेज करूंगा कि पेड के पास गया थोड़ा से फट मारा पेड़ पुड़ा कट जाएग इसका मतलब होता है अपने उपर डीप लेवल का काम करना दिन रात अपनी इनर्जी पुट करना अपने को कुछ नया सिखाना नया बताना अपनी इस हतियार को जो मशीन इसको इततीस बना लेना कि कोई भी काम तुम गए और तुम ने इसको कर लिया मैं तुम एक्जामपल कि लग कैसे हुब करने वाला हँ अच नहीं स्ट्रॉंग है आप प्रिपेरेशन कर रहे हो आप डेली ले रहे हो'Dag डेली कूछ लेली कुछantes पॉपॉच्ट्टि आएगा तो आप ग्रो नहीं करोगे अपके पस अगर 5-6 क्लाइंटस आगे अप पैसे नहीं कमाओगे आप ग्रो नहीं कर जाओगे ऐसे ग्रो कर जाओगे दिस इस कॉल लख्ड अपना लख हुद बनाना मैं अगर अगर अपने वीडियोस आप मेरे करना लोगों से बात करना अपने आपको बनाना कम्मुनिकेट करना यह तो होना ही था पेर तो कटना ही था इस तरह होती है तैयारी और इसके लिए मैं आपको एक रूल देने जा रहा हूँ चार चीज़ आपको डेली फॉलो करना है तो शार्पेंड यह सौ पहला डेली रीड फोर तीस मिनट तीस मिनट के लिए किसी भी आप जिस भी फिल्ड में उसमें बुक उठाईए पढ़ना शुरू कीजिए प्लीज प्लीज अपने आपको उबर स्मार्ट मत समझो अपने आपको यह मत समझो कि मैं सब कुछ जाता हूँ मुझे सब कुछ आता है मैं दो चार पॉटकास सुन लेता हूँ मैं दो चार लो की ऑडियो बुक लगा लेता हूँ मैं बहुत स्मार्ट हूँ जो बुक में विजडम है वो टाइमलेस विजडम है उसके अंदर ऐसे से लोगों ने अपने एक्स्पीरियेंश शेर की है जिन्होंने गलतिया की है तुम्हें बस ये विडियो लग में 40 मिट से रिकार्ट कर रहा हूँ बीच-बीच में बन करता है उट जाओं थोड़ा सा रुक चाओं अच्छा नहीं लग रहा है बोर लग रहा है कितना बोलना पड़ेगा फिर अपने आपको बीच-बीच के वीडियो में काम कर लेता हूँ शांत करता हूँ याद दिलाता हूँ क्यों करना है फिर से स्टार्ट करता हूँ तो मैं तुम मैं बोलेगा मॉर्णिंग में मेडिटेशन एटलीस 15-20 मिट के लिए करो टू स्टार्ट यो डे इन पॉस्टिव मैनर और चौथी चीज इसके साथ करो वो है डेली फिजिकल हो यूटूब हो मत करो उठो एक्षन लो डेली आदे घंटे डेली आदे घंटे जिम में जाओ कुछ फिजिकल आक्टिविटी करो इस मशीन को चलाओ यह मशीन रहेगी ना नाम पैसा हिस्जत खूब कवाओगे यह मशीन बैठ गी ना आज सुमता हो में हाट अट अटाइ पड़ेगा यहां पे मेजॉट्टी लोग फेल हो जाते हैं और अगर तुम्हें धहरे पे मास्टरी करनी है तुम्हें साइलेंस पर मास्टरी करनी पड़ेगी मैंने जिस पर वीडियो बना रहा था पर लगग धाई लाक व्यू जा चुका है बहुत प्यार मिला लोगों का धाई लाके में एक्जाक्ली याद यह डियर यह डाई प्यूस हैं बट एक बड़ जाकर चेक आउट कर लो यू विल लॉव दाट वीडियो बट पेशिंसली डील करो पता है एक एक जामपल लेते हैं जैसे कि मानलो मैं एक इंसान हूँ मैं कुछ पैसा बनाना चाता हूँ पैसा जल्दी बनाना है अब देखो तुम कैसे ट्रैप में फसोगे कोई भी तुम्हें बेफूफ कैसे बना के चला जाएगा क्योंकि मैं शॉटकर करना चाहता हूँ क्योंकि मेरा अटेंशन स्पैन बहुत कम है मैं लोगों के प्रोफाइल चेक करता हूँ लोग बहुत ज बेफूफ के तरह चले जाओ और फस जाओ क्योंकि तुम्हें पता ही निए कि यार कोई चीज जो लंबी होती है ना वह बनाने में दो साल चार साल पांच साल तस साल बीस साल तीस साल लगते हैं वक्त लगता है इतना असान नहीं होता होता ना बहुत शॉटकट तो सब लो मस्क हैं तो तुम तो उनकी सक्सेस स्टोडी देखते हो इस वन रिचेस परसन ये वो कभी उनकी जीवनी पढ़ो जाकर उनकी बायोग्रफी उठाओ एक बाल इलोन मस्क तब तुम्हें पता चलेगा कि कितने साधा ट्रॉबल से वह इंसान गुजरा है तब जाके वह इंच किय를 करता हूँ वह सब मिलने वाल है हर बणाना नहीं है गलत नहीं है गलत चीज वह काम करने वाले हो तुमें बहुत लोग अपने पास बुलायेंगे बोलेंगे यह चीज़ Secret जल्दी कर लो जल्दी मिल जाएगा मत तुम खुद सोचाघा तुम्हारे तुमने घर उनका ब देखने में अच्छा तो घर तो सुन्दर ही होगा लेकिन एक भूगम का हलका जटका आया पूरा घर ढह जाएगा लेकिन एक घर इतना मजबूत फानडेशन पर टिका हुआ है कोई दुनिया के तक उसको हिला नहीं सकती तो वो तो अपना इस्ट्रक्शन उपर बढ़िया बनाएगा ही ना क्यों नहीं बनाएगा इसी तरह तुम जब शांत रहके काम करते हो सैलिंस को यूज करते हो पिशिंसली काम करते हो लगे रहते हो टुम रखते हो जिंदा रहते हो काम करते वक्त तुम आज में तो कल मैं ग्रोथ लूंगा यह दान है इस तरह तुम काम करते चले जाते हो लिप नीन में पास लिमिटेड लोग है तुम यह वर्यर सिन्धाव मैं मानताा हूं तूम प्रफरे यृफ में बहुत बिक ट्रांस्वर्मिशन चाहते हो तभी तुम मिरे साथ जुड़े हो तो तुम्हें डेली करना पड़ेगा मैं तुम्हें जूटा दिला सा नहीं दूँगा कि नहीं जिन्दगी बहुत प्यारी है नाचोगा वो है मैं मानता हूं लेकिन हसल है बास जिन्दगी जंग भी है अनिलिकपुर की गाना याद है ना जिन्दगी हर कदम एक नहीं जंग है जीत जाएंगे हम तू अगर संग है अब तब थिंक विन-विन सब को साथ लेके चलो और हर कदम जिन्दगी जंग है ये भी याद रहो मेरे पापा का ये फेविट सौंग है बहुत गाते थे तो लोग कमेंट करो बहुत लोग कमेंट नहीं करते हैं अप जानते हो कि में आपके कमेंट's पढ़ता हूं इंट्राक्ट भी करता हूं तो मैं जानना चाहता हूँ कितने सीरियस लोग है हमारे ministY में सुरूर कमेंट करो और वीडियो में मैंने आप कुछ ऐया था लग दिलवा सिर्फ अपने बारे में आप मत सोचो सब के बारे में सोचो इसलिए मैं कहता हूँ वीडियो देखके जाओ लाइक कमेट छोड़के जाओ ताकि यूटूब के अलगिर्दम को लगे वीडियो बहुत अच्छा पबम कर रही है शेयर करो वाट्सअप के ओपर सब लोग को बता चले तो आंबकर लो और मैं तुम्हें सबस्क्राइब करने के लिए नहीं बोलूगा वह में तभी बोलूगा जिब तुम जाके बेले वीडियो चचर्कवाट करो चैनल का तुम्हें लगता कि वीडियो वर्थ है तुम्हें सब suisk मैं करो तुम ताइम कीमति है हो तक्रना साथ तब तो खैबा, ग्रीट टाइंग.